आज हम बात करते हैं research methodology की। आज हमने लेक्चर नंबर टू देख रहे हैं हम। variables जो हैं वो क्या होते हैं उसके बारे में हम देखते हैं। variables जो हैं द क्योंकि जब हम variable जो हैं वो research में यूज़ कर रहे होते हैं इन डिफरेंट एक्सपेरिमेंटल रिसर्चेज में भी यूज़ करते हैं, जिससे जो है हम जो है रिज़ल्ट जो है वो उन पे बेस करा होता है हमारा। तो variables जो हैं इवेंट्स हो सकते हैं, करेक्टरिस्टिक्स हैं, बिहेवियर्स हैं, आर द कंडीशंस हो सकती हैं। जो रिसर्चर हैं वो मेजर करते हैं, मेजर एंड स्टडी, इनको मेजर कर रहे होते हैं, स्टडी कर रहे होते हैं। और ये variable जो हैं either either are result of some factors जो इंडिपेंडेंट भी हैं और are itself the factor या इंडिपेंडेंट हो सकते हैं जो काज कर रहे होते हैं क्योंकि चेंज हो इन अदर variables में। जैसे फॉर एग्जांपल जो है हमारे पास ट्रीटमेंट है, रेंज ऑफ मोशन है, पेन इंटेंसिटी, अगर हम फिजियोथेरेपी की बात करें उसमें हमारे पास कुछ variables हैं ये। जैसे टाइप ऑफ variables की जब हम बात की जाए तो इनको हमने फोर डिफरेंट कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, nominal, ordinal, interval and ratio. Four इनकी ब्रॉडर कैटेगरीज हैं। तो यहाँ पे एक फ्लो चार्ट दिया हुआ है इनका। टाइप ऑफ variable में qualitative and quantitative, qualitative quantitative, dependent independent. Qualitative data में nominal sex, marital marital status जो है वो आ सकता है, और क्वालिटेटिव जो ऑर्डिनल है उनमें stage one cancer, pain rating जो है ये आ सकता है। इस तरह क्वांटिटेटिव में हमारे पास इंटरवल्स हो सकते हैं और रेशियो होता है। इंटरवल यानी कि टेम्परेचर कितना था, रेशियो में यानी पल्स रेट कितनी है, वाइटल कैपेसिटी कितनी है। आप डिपेंडेंट की बात की जाए तो उसमें जो है गैस्ट्रिक अल्सर जो है वो वो उसकी रेशियो क्या है। रिस्पॉन्स टू इंडिपेंडेंट जो है वो कोई भी मेडिसिन है, क्लेमेटिडिन या फिर प्लेसिबो वर्सेस है, तो ये हमारे पास इंडिपेंडेंट variables हैं। देन हमारे पास नॉमिनल variables, नॉमिनल variables में क्या है, द एग्जांपल ऑफ एग्जांपल्स जो हैं नॉमिनल variables की हम वन बाय लेके चलते हैं इनको। इनमें क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल सेक्स है, यानी या तो वो मेल होगा फीमेल होगा। रेस की बात की जाए ब्लैक होंगे, ओरिएंटल होंगे, वाइट होंगे या फिर अदर होंगे। पॉलिटिकल पार्टीज़ की जब हम बात करें तो या फिर डेमोक्रेटिक होगी, रिपब्लिकन पार्टीज़ होंगी या फिर अदर हैं। ब्लड ग्रुप ग्रुप की ये टाइप की जब हम बात करते हैं तो ए बी ए होगा, बी होगा या ए बी होगा या ओ होगा। इस तरह प्रेगनेंट स्टेटस के बाद जो हम बात करें तो प्रेगनेंट, नॉन प्रेगनेंट, ये सारे जो है नॉमिनल variables आते हैं हमारे पास, ठीक है। इसके लिए हम क्या कर रहे होते हैं, जैसे नॉमिनल variable इनको हम एक्सप्रेस कर रहे होते हैं, जैसे जेंडर है तो वन जो है हमारे पास मेल जो है उसको वन एंड फीमेल को ज़ीरो। जैसे बस है उसमें one and zero, train bus या ट्रेन या बस या वैन, तो उसके लिए वन ज़ीरो जो है हम यूज़ कर रहे होते हैं। देन हमारे पास ऑर्डिनल variables, ऑर्डिनल variable में क्या है, some other example of ordinal variables क्या होती हैं, इसमें हम देख रहे होते हैं रैंकिंग। जैसे कि अगर हम फुटबॉलर जो है टॉप ट्वेंटी टीम्स के वो या फिर पॉप म्यूज़िक के टॉप फोर्टी गाने जो हैं, वो हम ले रहे हो। या फिर अगर कोई फिनिश कर रहा हो रेस को तो हम उसके पहले तीन जो मेंबर हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड उनको लेते हैं। कैंसर स्टेज की जब बात की जाए तो कैंसर स्टेज की जो फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टेज है वो है। देन हाइपर जो हाइपर टेंशन है उनको कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ माइल्ड मॉडरेट सवेयर तो अब इस तरीके से जो variables हम बना रहे होते हैं उनको कहते हैं ऑर्डिनल variable देन है हमारे पास इंटरवल variable इंटरवल variable में हम मेजरमेंट कर रहे होते हैं whether the difference between two value are is meaningful जैसे कि हमारे पास सेट है जी मैट है एम मैट है या आई क्यू स्कोर्स हैं, इनमें in general many of the standard test of the psychological sociological test हैं या एजुकेशनल डिसिप्लिन हैं, उनमें हम क्या कर रहे होते हैं इंटरवल variables यूज़ कर रहे होते हैं। ठीक है देन है हमारे पास रेशियो variables रेशियो variables भी हम यूज़ कर रहे होते हैं research स्टडीज़ में। Some example of the ratio variable जो हैं are the length measurement in English or metric system time measurement in second minutes hours में कर रहे होते हैं। ब्लड प्रेशर आप मेजर कर रहे होते हैं मिलीमीटर ऑफ मरकरी में। एज जो है कॉमन जो है मेजरमेंट है, जैसे हम मास लिया, किसी का वेट है वॉल्यूम है। जैसे कि एग्जांपल है the distance of ten meter is twice the distance of five meter ठीक है, ये हमारे पास जो है कुछ रेशियो के एग्जाम्पल थी, इसके साथ हम कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं करेक्टरिस्टिक्स भी देखते हैं। नॉमिनल में हमारे पास एक होता है नॉमिनल जो हमारे पास जो variables होंगे उनकी करेक्टरिस्टिक कैसी होंगी, ये अनऑर्डर्ड होते हैं और कैटेगराइज्ड होते हैं, ठीक है। इनमें हमारे पास जो है रेस जेंडर्स की एग्जाम्पल है। ऑर्डिनल में हमारे पास ऑर्डर्ड कैटेगरी होती है, जैसे एस एम एड, इसके साथ हार्डनेस स्केल जो है वो हो सकता है। देखते हैं हमारे पास इंटरवल में जब हम बात करते हैं तो हम कंसिस्टेंट डिस्टेंस देखते हैं बिटवीन टू बिटवीन कैटेगरी में, टेम्परेचर फ़ारेनहाइट में देखते हैं या सेल्सियस में देख रहे होते हैं। रेशियो की जब बात करते हैं तो हम नेचुरल ज़ीरो यानी टेम्परेचर इन कैल्विन देख रहे होते हैं इसमें, ठीक है। ये कुछ था। देन हमारे पास हम डिटेल से देखते हैं qualitative versus quantitative. Qualitative, there are qualitative and quantitative variable. जो हमारे पास इंटरवल और रेशियो variables हैं दो काइंड के ये जो हैं वो हमारे पास क्वांटिटेटिव variables होते हैं। नॉमिनल ऑर्डिनरी जो हैं ये दो काइंड के हैं, इनको क्वालिटेटिव variables भी कहते हैं। देन है हमारे पास पैरामेट्रिक एंड नॉन पैरामेट्रिक, ठीक है। अब हम क्या होता है पैरामेट्रिक वर्सेस नॉन पैरामेट्रिक्स क्या होता है इसके बारे में हम देखते हैं। क्योंकि जब भी हम स्टैटिस्टिकल एनालिसिस का अप्लाई कर रहे होते हैं, स्टैटिस्टिकल स्टैटिस्टिक्स जो है मस्ट अप्लाई कर रहे होते हैं into account the nature of underlying measuring scale because they are fundamental difference in the type of information imparted by the different scale. For example अगर हम हमने डिफरेंट जो फॉर एग्जांपल हमने लिया नॉमिनल एंड ऑर्डिनल स्केल लिया तो वो हमेशा जो है हम एनालाइज कर रहे होते हैं using non parametric test use करके या distribution free statistical method use करके हम मेजर कर रहे होते हैं। लेकिन जब हम इंटरवल और रेशियो की बात करते हैं if all possible to be analyse by using the typically more powerful parametric statistical method हम इसमें यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। देन है independent versus dependent variables. Variable जो हैं that may or may not affect the the outcome जो so the that's one so the the ones that are cause causal factor जो होगा या फिर जो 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 है दैट यू मे मैनिपुलेट कर सकते हो उसको you may manipulate are called independent variables जिनको आप मैनिपुलेट कर सकते हो। Then and the outcome of the treatment जो है uh, या फिर response to change in the independent variable is called dependent variables. और अगर जैसे कि यहाँ पे इनने बताया हुआ है जो smoking in smoking research you might look a number of cigarette smoked in independent variables हो सकता है और incidence of the lung cancer जो है हमारे पास डिपेंडेंट variables है। सिगरेट स्मोकिंग जो थी यानी कि कितने इंडिपेंडेंट variables है, लेकिन जो लंग कैंसर है वो डिपेंडेंट है ना, क्योंकि वो सिगरेट की वजह से हुआ। एक और research है ऑन द आर्थरोस्क्लेरोसिस पे कि you might be have to look dietary saturated fat आप ले रहे हो, अमाउंट ऑफ विटामिन ई ले रहे हो supplement as a independent variable के तौर पे, तो degree of atherosclerosis has been dependent variable हो सकती है। इन जब हम research कर रहे होते हैं on the comparative cancer treatment के लिए, जो कैंसर ट्रीटमेंट जो है from from independent variables um, while the various measure of progression of the disease would make up the dependent variables बना रही होती है। अगर हम देख देखते हैं कि how the aspirin does affect the frequency of second heart aspirin जो है वो अफेक्ट कर रही होती है affect the frequency of second heart attack, the aspirin dose जो है वुड बी इंडिपेंडेंट variable होगा और वाइल जो हार्ट अटैक जो होगा वो हम उसको देख रहे होते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ हार्ट अटैक वो डिपेंडेंट variables बन जाता है, ठीक है। यानी कि एक जो है हमारे पास इंडिपेंडेंट है और एक इंडिपेंडेंट है। जब हम कोई भी स्केल यूज़ करें, हम ये जो ये nominal data use variables use कर रहे हैं, ऑर्डिनल है, इंटरवल है या रेशियो है, तो उसके लिए हमने डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक कौन सी यूज़ करी है, इन्फ्रेक्शनल स्टैटिस्टिक हमने कौन सी यूज़ करनी है ये देखना है। तो नॉमिनल हमने यूज़ किया तो हम उसको डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक में बयान करते हैं, तो हम मोड की सूरत में, परसेंटेज और फ्रिक्वेंसी टेबल की सूरत में करते हैं। अब अगर और अगर हम नॉमिनल लिया हुआ है तो इन्फ्रेक्शन स्टैटिस्टिक में हम काई स्क्वायर टेस्ट की सूरत में कर रहे होते हैं। देन ऑर्डिनल की जब हम बात करते हैं, ऑर्डिनल में ऑर्डिनल में हम क्या करते हैं, median median percentile range I Q division deviation में हम क्या कर रहे होते हैं, डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक अप्लाई करते हैं। और ऑर्डिनल को आर रैंक आर्डर स्टैटिस्टिक में हम अप्लाई कर रहे होते हैं। देन है इंटरवल और रेशियो की जब बात की जाए तो इनको हम क्या करते हैं, मीन स्टैंडर्ड डेविएशन में यूज़ कर रहे होते हैं। और इन्फ्रेक्शन स्टैटिस्टिक जब हम अप्लाई करते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं, टी टेस्ट, एनोवा, रिग्रेशन और कोरिलेशन यूज़ कर रहे होते हैं।
देन है हमारे पास जो हम स्टडी कर रहे हैं ये सारे variables जो हैं जो किस तरह मैनिपुलेट करना है, कुछ इंडिपेंडेंट है कुछ डिपेंडेंट है, ठीक है। इन सबको जब हम स्टडी में लेके आते हैं तो वो जो जो हम स्टडी कर रहे होते हैं एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट पे कर रहे होते हैं ना, तो सब्जेक्ट क्या है या पार्टिसिपेंट क्या है जिस पे स्टडी हो रही है, an individual or person or animal or researcher study, जिस पे research रिसर्चर जो है जिस पे स्टडी कर रहा होता है वो होता है हमारे पास सब्जेक्ट और पार्टिसिपेंट। देन हमारे पास सैंपल, सैंपल जो है is a collection of subject research study. इसमें क्या होता है, रिसर्चर यूज़ कर रहे होते हैं, करता है सैंपल because they can not, क्योंकि वो छोटी सी सैंपल यूज़ करता है, क्योंकि वो इंटायर population को तो नहीं वो यूज़ कर मतलब स्टडी कर सकता, इसलिए एक सैंपल जो है वो यूज़ करके स्टडी करता है। देन है population, population क्या है, a collection of people or animal from which researcher draw sample. जैसे जैसे हम एक स्पेसिफिक एरिया की बात करते हैं तो उसमें से हमने क्या किया, तकरीबन जो भी हमारा सैंपल निकला तो जो हमने कैलकुलेट किया, फॉर एग्जांपल एक लाख की आबादी तो उसमें हमने दस हज़ार लोगों को ले लिया, या फिर हमने एक लाख की आबादी है तो तीन हज़ार लोगों को ले लिया, तीन हज़ार की जो लोग हैं उनमें से हमने कोई तीन सौ बंदों को उठा लिया। तो ये हमारे पास जो है research population है। और research स्टडी जो है the sample and sample and generalize their research study में हम क्या करते हैं, स्टडी स्टडी जो है सैंपल को देख स्टडी करते हैं और जनरलाइज कर रहे होते हैं रिजल्ट को population पे हम, ठीक है। जैसे हम देख रहे हो ये हमारे पास population ऑफ इंटरेस्ट है, ये सारी इनमें से हमने जो है बीच में में से कोई उठा लिया, वो हमारा सैंपल बन गया। ये जैसे ये टोटल population है इसमें से, सॉरी, जैसे ये टोटल population है इनमें से हमने क्या किया, ये रिसर्चर है इसने जो है क्या किया, ये डिफरेंट छोटे छोटे लोगों को उठा लिया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास टाइप ऑफ sampling. अच्छा, sampling क्योंकि हमने आ, लोगों को उठाना होता है, मतलब लेना होता है research के लिए, लोग चाहे वो ह्यूमन बेस्ड स्टडी है, चाहे वो किसी मतलब हम एक्सपेरिमेंटल स्टडी कर रही है, किसी भी किस्म की स्टडी है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, probability sampling करते हैं कि कौन सा सैंपल जो है किस किस्म के लोग जो है स्टडी में में आएंगे। तो हमारे पास probability sampling है। probability sampling में हमारे पास रैंडम sampling जो है वो पहला पहला ऑप्शन है हमारे पास रैंडम sampling. रैंडम sampling में हम क्या करते हैं, each person in a universe has an equal equal um, probability of being chosen for a sample and um, uh, every collection of person of the same same size होगी has a equal um, probability of being the actual sample. यानी कि जितने भी लोग हैं उनमें जो भी आदमी होगा उसकी मतलब इक्वल probability होगी सबके साथ ही ना। जैसे इसमें सिंपल रैंडम sampling है, इसमें हम क्या करते हैं, sampling विदाउट रिप्लेसमेंट हम ले रहे होते हैं।
जैसे सैंपल रैंडम sampling में जैसे यहाँ से हमने कोई से जो है पाँच दस पंद्रह लोग उठा लिए। देन है सिस्टमेटिक sampling. इसमें क्या होता है, सैंपल कंस्ट्रक्ट कर रहे होते हैं by selecting a event nth element of the sampling time में हम देख रहे होते हैं। It also may reduce error, इसमें रिड्यूस कर रहे होते हैं। ये मोर कम्प्लेक्स मेथड है और इसमें great opportunity greater opportunity for error. यह यहाँ पे हमने क्या किया, इसमें से एक स्पेसिफिक जो हमारे पास आर्डर थे उनमें से हमने स्पेसिफिक हर तीसरा बंदा हमने उठाना है, तो थर्ड सिक्स और नाइन को हमने उठा लिया, ठीक है। तो ये हमारे पास था सिस्टमेटिक sampling. देन हमारे पास स्ट्रेटिफाइड रैंडम sampling. इसमें क्या होता है, ये हम ऑब्टेन करते हैं by separating the people population element into the overlapping groups में, जिस तरह जैसे स्ट्रेटा है। देन हम क्या करते हैं, सिलेक्शन कर रहे होते हैं रैंडम sampling के साथ साथ ईच स्ट्रेटम से, ठीक है। हमने स्ट्रेटा में डिवाइड कर दिया लोगों को और उसमें से हमने रैंडम sampling के ज़रिए उठा लिया। तो ये स्ट्रेटिफाइड sampling जो techniques है, द सैंपल जो है आप क्रिएट कर रहे होते हो out of random selection of element में फ्रॉम ऑल द स्ट्रेटा. जैसे कि हमने क्या किया, रैंक आर्डर दिए, ऑल फुल प्रोफेसर हैं, एसोसिएट प्रोफेसर हैं सिटी, और after then the random sampling हमने क्या किया, कुछ सैंपल जो है हर ग्रुप में से उठा लिए, जैसे ये है। तो अब यहाँ पे जो है इन्होंने दिया हुआ है स्ट्रेटिफाइड रैंडम sampling में एक इन्होंने क्या किया, एक जो है वो ये हमारे पास फीमेल का ग्रुप है, ये मेल का ग्रुप है, ये है यंग बच्चों का ग्रुप। तो इसमें से हमने क्या करना है, एक एक को सैंपल ही उठा लेना है। पहले स्ट्रेटा में तकसीम किया और फिर सैंपल ही उठा लेना है। देन है क्लस्टर sampling. क्लस्टर sampling में इनिशियली जो है, इनिशियली आप पार्टीशन ऑफ स्टडी ऑब्जेक्शन जो आप मेड कर रहे होते हो इनटू म्यूचुअली एक्सक्लूसिव के साथ एंड कलेक्टिवली एक्सक्लूसिव सब ग्रुप जिसको आप क्या करते हो क्लस्टर के नाम देते हो, उस तरह ले रहे होते हो। फिर उस तरह क्या, उसके बाद क्या, thereafter random sample of the cluster जो है आप चूज़ करते हो based on the sample random sampling के बेस पे, ठीक है। आपने क्लस्टर सैंपल किया, एक क्लस्टर उठाया, उसमें से आपने जो है एक बंदे को सिलेक्ट कर लिया। देन हमारे पास non probability sampling. Non probability sampling में क्या होता है, यहाँ पे यूजली कोई क्लेम नहीं किया जाता कि जो जो सैंपल जो है इज़ अ रिप्रेजेंटेटिव है और मच लेस कॉम्प्लिकेटेड है, लेस एक्सपेंसिव है, can be done at a spur of moment, और इसमें can take advantage of the whole whoever is available. जैसे कन्वीनियंट sampling है, इसमें इन्वेस्टिगेटर जो है वो चूज़ कर रहा होता है क्लोजेस्ट लिविंग पर्सन को जो रिस्पॉन्ड दे रहे होते हैं, जैसे कैप्टिव ऑडियंस sampling है, यूजिंग अ क्लास ताकि वो हम introduction to the psycho student को इंट्रोडक्शन। जैसे यहाँ पे जो है कन्वीनियंट sampling है, ये जो रिसर्चर के करीब करीब वाले बंदे हैं जो उसने वो उठा लिए, ठीक है। देन है कोटा sampling. कोटा sampling में क्या होता है, equivalent to the stratified sample, equivalent होती है stratified sample, sample with added requirement that each strata जो है वो जनरली रिप्रेजेंट कर रहे होता है sample in the same portion as the entire population. जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास जो है एग्जांपल दी हुई है इनने, सिक्सटी परसेंट जो है हमारे पास डेमोक्रेटिक्स हैं और फोर्टी परसेंट रिपब्लिकन्स हैं। तो हम क्या करते हैं, सिलेक्ट करेंगे सैंपल ऑफ टू।
जैसे ये हमारे पास क्वार्टर sampling में यहाँ पे मेल अबव फिफ्टी जो है वो थे तो वो हमने इसमें से उठा लिए सैंपल। देन है पर्पजिव sampling. पर्पजिव sampling में क्या है, रिसर्चर्स यूज़ कर रहा होता है own judgement about the which respondent to choose and pick those who best meet with the purpose of study. तो इसमें हम देख रहे होते हैं तो वो एक स्पेसिफिक जो पर्पज़ ऑफ स्टडी है उसके साथ जो बेस्ट मैच का मैच कर रहा है तो उसको आप ले लेते हो। देन है स्नोबॉल sampling. स्नोबॉल sampling में क्या होता है, has achieved increase use in recent year, क्योंकि पर्टिकुलरली research क्या कर रहा होता है, रिसर्चर जो है conducting the observational study and in the community study का में यूज़ कर रहा होता है, ये कंडक्ट करता है इन स्टेजेस में। इन टर्म ऑफ स्नोबॉल में क्योंकि same for the analogy of the snowball it begin small, पहली दफ़ा पहली मतलब ये छोटा होता है ना इसका sample size, then it become bigger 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 होगा, जैसे ही वो roll down to the hill जाएगा वो बड़ा होता जाएगा। तो इसको आल्सो हम इसको कहते हैं चेन रेफरल sampling भी कहते हैं। यूज़फुल होती है in deviant studies and sub cultural studies में। जैसे ड्रग एडिक्टर जो हैं उनकी कुछ स्टडी करने के लिए हम जो ड्रग एडिक्टर जो हैं उनको जो है वो उनकी कम्युनिटी के जो लोगों को हम इस तरह तो नहीं पता चलता कि ये ड्रग एडिक्टर हैं, तो वो उनकी एक आपस में चेन बनी होती है, एक आदमी होता है फिर उसके साथ दूसरा है दूसरा, इस तरह की चेन में जो है वो हम उसमें स्टडी कर रहे होते हैं तो हमारे पास मैक्सिमम नंबर ऑफ जो सैंपल है वो हमें मिल जाता है। जैसे स्नोबॉल sampling में पहले वन एक बंदे को सिलेक्ट किया, अब वो दो के पास जाएगा, वो हम दो उन दोनों से सिलेक्ट कर सकते हैं, फिर वो दो से चार तीन में या तीन से फिर हमारे पास एक पूरा हम एक स्नोबॉल sampling आ जाती है। ठीक है, दैट्स इट।